Tables का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Tables जो है वो टेबल का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा टेबल को हम Tables कहते हैं। और टेबल का अर्थ होता है सारणी, तालिका, सूचीपत्र या सूची, यानी कि किसी प्रकार की कोई सूची या तालिका होती है या कोई सारणी होती है तो उसको टेबल कहा जाता है। इसके अलावा मेज़ को टेबल कहते हैं। मेज़ जो हम जिस मेज़ पर बैठकर हम खाना खाते हैं या जिस मेज़ पर बैठकर कोई व्यक्ति काम करता है तो उस मेज़ को हम टेबल कहते हैं। इसके अलावा कोई सूची तालिका होती है उसे भी टेबल कहा जाता है। इसके अलावा कई बार पठार जो होता है उसको या लघु गणक को भी टेबल कहा जाता है। एक से ज़्यादा को हम Tables कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उन्होंने शुरू से अंत तक तालिकाओं की व्यवस्था की तो आप कहेंगे they arranged the tables end to end, they arranged the tables end to end. या अगर आप ये कहना चाहें कि मेज़ें खाने से लदी हुई थीं तो आप कहेंगे the tables were laden with food, the tables were laden with food. या अगर आप ये कहना चाहें कि हम हमेशा कुछ अनारक्षित टेबल रखते हैं तो आप कहेंगे we always keep a few unreserved tables, we always keep a few unreserved tables.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।